क्रिप्टो फैमिली, स्वागत है आपके को नई वीडियो में। भाई ये पार्ट सेकंड है, इससे पहले मैंने आपके लिए ऑलरेडी एक पार्ट बना दिया है वीडियो का, नहीं देखा तो देख लेना। उस वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था, हमारी एक सीरीज चल रही है जिसमें कि हम एक लाख को तेरह लाख के अंदर कन्वर्ट कर रहे हैं। कन्वर्ट करने का प्लान मैंने आपके सामने रखा है, ठीक है। Crypto Market में किस तरह से इन्वेस्टमेंट करें कि एक लाख तेरह लाख बन जाए, उसका पूरा रोड मैप मैं आपके सामने लेके आ रहा हूं। इससे पहले मैंने आपको वीडियो में बता दिए थे ऑल्ट कॉइन कि भैया कौन से कौन से ऑल्ट कॉइन हमने चुने हैं। अब सेकंड पार्ट आपके सामने है, ध्यान से देख लेना। पहला पार्ट नहीं देखा तो पहला पार्ट भी देखना आपको ज़रूरी है। और भैया अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल के साथ नहीं जुड़े तो जुड़ जाना, ठीक है। अब सिंपल लेके चलते हैं भाई, क्रिप्टो है, क्रिप्टो में कैटेगरीज हैं Altcoins की, ठीक है। मैंने अभी तक कितनी आपके सामने कैटेगरी रख दी है, पांच रखी थी। स्ट्रॉन्ग कॉइन, उसके बाद वेब थ्री, उसके बाद डेक्स, उसके बाद मेटावर्स और मीम टोकन। पांच ऑलरेडी रख दी थी मैंने, एक और ऐड करी है मेरे भाई। पिछले वाली वीडियो में एक ग्लिच था छोटा सा, एक कैटेगरी मैंने ऐड नहीं करी थी, एक और कैटेगरी मैंने ऐड कर दी है, अब है डेफी, ठीक है। तो हमने छह कैटेगरी उठाई है Altcoins की, strong coin, web three, DEX, metaverse, meme coin और आपके डेफी। डेफी में मैंने तीन ऑल्ट कॉइन और ऐड कर दिए हैं, कॉम्प, एवेक्स और आवे। कॉम्प, एवेक्स एंड आवे। उससे पहले मैंने ये सारे ऊपर के ऑल्ट कॉइन आपको बता के रखे हैं, उस वाली वीडियो में आप जाके देख लेना। अब किस तरह से इन्वेस्टमेंट करना है मैं आपको बताता हूँ। अब एक लाख को तेरह लाख में डिवाइड करना है मेरे भाई, मतलब कि डिवाइड मतलब कि मल्टीप्लाई करना है। तो यार हमें अच्छी सी कैटेगरी चाहिए होगी, हमें अच्छा सा इन्वेस्टमेंट चाहिए होगा ऑल्ट कॉइन के अंदर। इतना अच्छा ऑल्ट कॉइन के अंदर इन्वेस्टमेंट चाहिए होगा कि ऑल्ट कॉइन पंप करें तो हमसे एक भी रैली मिस ना हो। इसलिए मैंने क्या करा, मैंने भाई डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी बना दी। अब एक लाख रुपए हमारे पास है ना, यहाँ पर एक कैटेगरी हमारी स्ट्रॉन्ग कॉइन। स्ट्रॉन्ग कॉइन मतलब बहुत मजबूत ऑल्ट कॉइन है, ठीक है। एक लाख हमारे पास है तो उसका पचास परसेंट यानी कि एक लाख के पचास परसेंट कितने होते हैं, पचास हजार रुपये। पचास हजार रुपये डालने वाले हैं हम भाई स्ट्रॉन्ग कॉइन के अंदर। जो बाकी बचे ना उनमें पचास हजार डालेंगे और जो स्ट्रॉन्ग कॉइन है उनमें पचास हजार डालेंगे। टोटल बैठेगा एक लाख, लेकिन स्ट्रॉन्ग कॉइन में मैं आपको बता रहा हूँ हम पचास हजार रुपये इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं, यानी कि टोटल इन्वेस्टमेंट का पचास परसेंट यानी कि पचास हजार रुपये। एक लाख का पचास परसेंट कितना होता है, पचास हजार रुपये, ठीक है। तो वो डालेंगे हम स्ट्रॉन्ग कॉइन के अंदर। अब चार ऑल्ट कॉइन है मेरे भाई, ध्यान से सुन लेना। पहला बिटकॉइन है, दूसरा इथीरियम है, तीसरा एडीए और चौथा आपका मैटिक है। बिटकॉइन, इथीरियम, एडीए और मैटिक।
बिटकॉइन और इथीरियम के अंदर हम डालेंगे बीस बीस हज़ार रुपये। बिटकॉइन के अंदर जाएंगे बीस हज़ार रुपये, इथीरियम के अंदर जाएंगे बीस हज़ार रुपये, टोटल हो गए कितने, चालीस। अब बचे दस और दो ऑल्ट कॉइन बचे, ठीक है। तो हम मैटिक में डालेंगे पाँच हज़ार रुपये और एडीए में डालेंगे पाँच हज़ार रुपये। क्लियर है? हमारा टोटल इन्वेस्टमेंट कितना हो गया, पचास हज़ार रुपये का हो गया। यानी कि भैया हमें एक लाख रुपये डालने थे, पचास हज़ार रुपये हमने डाल दिए। अब रिटर्न किस तरह से हम देखेंगे मेरे भाई, मुझे लगता है कि जहाँ पर Crypto Market आज की डेट में पड़ी हुई है, यहाँ से बहुत प्यार से, बहुत प्यार से ये फिफ्टीन एक्स, ट्वेंटी एक्स बहुत प्यार से ऑल्ट कॉइन हो सकते हैं, लेकिन जो स्ट्रॉन्ग कॉइन है इनसे थोड़ा सा हम हल्का फुल्का एक्सपेक्ट थोड़ा कम कर रहे हैं, ठीक है। बिटकॉइन से हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि बिटकॉइन आज की डेट में कहीं भी है, ये ट्वेंटी एक्स या ट्वेंटी एक्स बहुत दूर की बात है। एक काम करते हैं, हम एक्सपेक्ट करते हैं कि जो बिटकॉइन है वो टेन एक्स हो जाए, इथीरियम कॉइन जो है वो टेन एक्स हो जाए, जो आपका एडीए कॉइन है वो टेन एक्स हो जाए, और मैटिक मेरे भाई बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है तो मैटिक का हम सोच लेते हैं कि भैया यहाँ से फिफ्टीन एक्स हो जाए, ठीक है। बिटकॉइन टेन एक्स हो गया, टेन एक्स का मतलब क्या, यानी कि एक रुपये डाले तो दस रुपये हो जाएंगे। टेन एक्स का मतलब ये है। अगर आपको लग रहा है कि भैया ये क्या हवा में बात कर रहे हो, तो भाई Crypto Market है, Crypto Market में hundred x, one thousand x, ten thousand x तक हो जाते हैं। तो ये तो मैं सिर्फ टेन एक्स और फिफ्टीन एक्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब बिटकॉइन के अंदर डाल दिए हमने कितने, बीस हज़ार रुपये, कितने हो गए टेन एक्स, यानी कि दो लाख का इन्वेस्टमेंट, दो, दो लाख का रिटर्न हमें बिटकॉइन से मिलेगा, दो लाख का मिलेगा इथीरियम से, क्योंकि हमने सेम अमाउंट इथीरियम के अंदर भी इन्वेस्टमेंट करा हुआ है। एडीए से कितना मिलेगा मेरे भाई, एडीए से हमें मिलेगा पाँच हज़ार रुपये डाले हैं, टेन एक्स हो जाएंगे तो हमारे पचास हज़ार रुपये हो जाएंगे, ठीक है। मैटिक से कितना मिलेगा, पाँच हज़ार रुपये डाले और फिफ्टीन एक्स का रिटर्न है, यानी कि हमारे सेवेंटी फाइव थाउजेंड हो जाएंगे। तो टोटल अगर आप मिला दोगे पचास हज़ार रुपये के इन्वेस्टमेंट पे आप five lakh thirty five thousand कमा सकते हैं सिर्फ स्ट्रॉन्ग कॉइन में इन्वेस्टमेंट करके for the long term. Time कितना होगा, दो हज़ार पच्चीस, दो हज़ार छब्बीस, ठीक है। अगर होल्ड कर सकते हो तो कर लेना, अदरवाइज कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो पचास परसेंट मैंने आपको बता दिया है, पचास हज़ार का हमने भैया ठिकाने लगा दिए पचास परसेंट, अब बचे पचास परसेंट। अब पचास हज़ार रुपये हमें एक दो तीन चार पाँच, पाँच कैटेगरी के अंदर डालने हैं। वेब थ्री के अंदर डालने हैं, डेक्स के अंदर डालने हैं, मेटावर्स के अंदर डालने हैं, मीम के अंदर डालने हैं और डेफी के अंदर डालने हैं, ठीक है। अब वेब थ्री के अंदर हम पचास हज़ार में से सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करेंगे, ठीक है। और डेक्स के अंदर हम कितना इन्वेस्टमेंट करेंगे, पंद्रह हज़ार रुपये, यानी कि पचास हज़ार रुपये का जो बाकी पचास हज़ार रुपये बचे हैं उनमें से पंद्रह हज़ार रुपये डालेंगे हम वेब थ्री के अंदर और पंद्रह हज़ार रुपये डालेंगे हम डेक्स के अंदर, ठीक है, डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस के अंदर। अब वेब थ्री के ऊपर आ जाते हैं। वेब थ्री में मैंने आपको चार ऑल्ट कॉइन बताए हुए हैं, ठीक है। एक है आपका डॉट, दूसरा आपका लिंक, तीसरा है आपका जीआरटी और चौथा है आपका ई एन एस। मैं आपको बता दूं, अगर आपको लिस्ट चाहिए तो पहली वाली वीडियो जाके देख लेना। डॉट के अंदर हम कितना इन्वेस्टमेंट करेंगे मेरे भाई, डॉट के अंदर डालेंगे हम कितने पैसे, अब आप डिवाइड कर लो, ठीक है, डिवाइड कर लो आप पंद्रह हज़ार को चार पार्ट में डिवाइड कर लोगे तो एक पार्ट में एक ऑल्ट कॉइन के लिए कितना हिस्सा निकल के आएगा, लगभग थ्री थाउजेंड सेवन फिफ्टी, यानी कि चार ऑल्ट कॉइन में हम three thousand seven fifty, three thousand seven fifty, three thousand seven fifty और थ्री थाउजेंड सेवन फिफ्टी हम डाल देंगे। टोटल हो जाएगा आपका पंद्रह हज़ार रुपये, ठीक है। तो डॉट, लिंक, जीआरटी और ईएनएस एक एक ऑल्ट कॉइन के अंदर हम डालेंगे थ्री थाउजेंड सेवन फिफ्टी रुपीज़। अब भैया रिटर्न ऑल्ट कॉइन है तो फिफ्टीन एक्स का हम रिटर्न कम से कम इनसे लेंगे, फिफ्टीन एक्स का रिटर्न मिलेगा हमें इनसे, ठीक है। तो हमारा टोटल कितना हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट अमाउंट कितना है हमारा पंद्रह हज़ार, एक कॉइन में कितना गया थ्री थाउजेंड सेवन फिफ्टी, हमारा जो रिटर्न बन के आएगा फिफ्टीन एक्स मान लो आप, तो मेरे भाई वो रिटर्न बन के आएगा इन चारों ऑल्ट कॉइन से लगभग two lakh twenty four thousand, two lakh twenty four thousand rupees का। कितने डाले, मात्र डाले पंद्रह हज़ार रुपये, और कितने निकाले टू लाख ट्वेंटी फोर थाउजेंड। हवा में बात नहीं है, सब फैक्ट है मेरे भाई। उसके बाद आ जाते हैं हम डेक्स के ऊपर, ठीक है, डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज के अंदर। तो आपको बताया डेक्स के अंदर भी हम पंद्रह हज़ार रुपये डालेंगे, एक ऑल्ट कॉइन के अंदर कितना आएगा, अगर चार ऑल्ट कॉइन है थ्री थाउजेंड सेवन फिफ्टी रुपीज़। कौन से कौन से ऑल्ट कॉइन है, यूनी है, केक है, वन इंच है, डी वाई डी एक्स है। ये हमारे चार ऑल्ट कॉइन है जो कि डेक्स की कैटेगरी में है, ठीक है। एक ऑल्ट कॉइन के अंदर कितना डालेंगे, three thousand seven fifty rupees. Return कितना एक्सपेक्ट करेंगे, फिफ्टीन एक्स का, तो कितने मिलेंगे हमें, अगेन हमें two lakh twenty four thousand rupees यहाँ से मिल जाएंगे, ठीक है। क्लियर है डेक्स। अब आ जाते हैं मेरे भाई मेटावर्स में, ठीक है। जो मेटावर्स में मैंने तीन ऑल्ट कॉइन रखे हैं, एक आपका थीटा है, सैंड है और ई एन जे है। हम मेटावर्स के अंदर डालने वाले हैं मात्र साढ़े सात हज़ार रुपये, ठीक है। तीन ऑल्ट कॉइन है, साढ़े सात हज़ार रुपये हम मेटावर्स के अंदर डाल रहे हैं। तो एक ऑल्ट कॉइन के हित में कितना आएगा मेरे भाई, ऑब्वियस सी बात है ढाई हज़ार रुपये, यानी कि टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ आने वाले हैं। Two thousand five hundred, two thousand five hundred, two thousand five hundred, तीन ऑल्ट कॉइन है, तीनों के अंदर डाल दिए, टोटल कितना हो गया साढ़े सात हज़ार रुपये, ठीक है। जो रिटर्न एक्सपेक्टेड है मेरे भाई वो फिफ्टीन एक्स का है, यानी कि अगर हम साढ़े सात हज़ार रुपये डालेंगे तो एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ रुपये हम इनसे निकाल सकते हैं, बहुत आराम से निकाल सकते हैं। फिफ्टीन एक्स बहुत प्यार से हो सकते हैं मेरे भाई ऑल्ट कॉइन, ठीक है। मेटावर्स से हमने कितने निकाल दिए, साढ़े सात डाले थे, एक लाख बारह हज़ार रुपये निकाल दिए। अब आते हैं मेरे भाई ऐसी कैटेगरी के ऊपर जो कि मैंने पिछली वीडियो में ऐड नहीं करा था, वो है डेफी। डेफी के अंदर भी हम आपका साढ़े सात हज़ार रुपये डालेंगे, ठीक है। और कितने ऑल्ट कॉइन है, तीन ऑल्ट कॉइन है, तो एक के अंदर कितने आएंगे, कितने आएंगे ढाई हज़ार रुपये, ठीक है। कॉम के अंदर डालेंगे ढाई हज़ार, एवेक्स के अंदर डालेंगे ढाई हज़ार, आवे के अंदर डालेंगे ढाई हज़ार। रिटर्न कितना एक्सपेक्ट करेंगे, फिफ्टीन एक्स का, है ना। तो कितना कितना बन के आएगा, जो ढाई हज़ार है वो हमारे thirty seven thousand five hundred convert हो जाएंगे, ठीक है। टोटल मिला मिला दोगे आप तो एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ रुपये हम डेफी से भी कमा सकते हैं। क्लियर है। अब लास्ट है आपका मीम टोकन। मीम टोकन में मैंने दो उठाए, doge coin और shiba inu कॉइन। अब मीम टोकन है मेरे भाई, मैं रिटर्न इनसे बहुत ज़्यादा मानता हूँ। मुझे लगता है कि बहुत ईजिली जहाँ पर Altcoins आपके टेन एक्स फिफ्टीन एक्स दे रहे हैं, मीम टोकन आपके ट्वेंटी एक्स तक आपको प्रोवाइड कर सकते हैं।
हम डालेंगे मात्र मीम टोकन के अंदर पाँच हज़ार रुपये, जो आखिरी हमारे बचे ना एक लाख में नाइन्टी फाइव थाउजेंड तो हमने खर्च कर दिए, पाँच हज़ार रुपये डालें, पाँच हज़ार रुपये में से ढाई हज़ार डालेंगे डॉज के अंदर, ढाई हज़ार डालेंगे shiba के अंदर। ट्वेंटी एक्स लगा लोगे आप तो भाई doge आपको पचास हज़ार रुपये देगा और shiba inu आपको पचास हज़ार रुपये दे देगा, टोटल हो जाएंगे आपके एक लाख रुपये, ठीक है। अब भैया मान लगा लेते हैं हम कैटेगरी। देखो पचास हज़ार रुपये तो हमने स्ट्रॉन्ग कॉइन के अंदर डाल दिए, वेब थ्री के अंदर कितने डाले हमने पंद्रह हज़ार रुपये, जिसको हमने चार पार्ट में डिवाइड कर दिया। फिर हमने डेक्स के अंदर कितने डाले हैं पंद्रह हज़ार रुपये, चार पार्ट में डिवाइड कर दिया। मेटावर्स के अंदर कितने डाले हैं साढ़े सात हज़ार रुपये, तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया। मीम टोकन के कितने डाले हैं पाँच हज़ार रुपये, दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। और डेफी में कितने डाले हैं, डेफी में डाले मेरे भाई अगेन हमने साढ़े सात हज़ार रुपये और तीन पार्ट में हमने डिवाइड कर दिया। भाई अब आप टोटल कर लो, टोटल कितना बैठता है, टोटल बैठेगा हमारा यहाँ से मार्केट अगर ट्वेंटी एक्स भी हो गई ना, ten x, fifteen x, twenty x भी हो गई, तो भाई स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट दे देंगे हमें फाइव लाख थर्टी फाइव थाउजेंड। उसके अलावा मैं आपको बता दूं मेरे भाई, जो आपके वेब थ्री वाले होंगे two lakh twenty four thousand, DEX दे देंगे two lakh twenty four thousand, metaverse दे देंगे one lakh one, one lakh twelve thousand five hundred, again DeFi दे देंगे one lakh twelve thousand five hundred और मीम टोकन दे देंगे आपको एक लाख रुपए। टोटल आप मिलाओगे, मिला लो मेरे भाई, एक लाख रुपए के कितने बैठते हैं, एक लाख रुपए के लगभग तेरह लाख रुपए बैठते हैं इस हिसाब से। ये मेरा इन्वेस्टमेंट प्लान है, अगर आपको चाहिए तो भैया कमेंट बॉक्स में एक बार कमेंट कर देना, मैं इसका जो फाइल है वो आपके सामने मैं पेश कर दूंगा, फाइल लगा दूंगा मैं, ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। तो भाई ये था मेरा बस। भाई मैंने एक दो तीन चार पाँच छः कैटेगरी उठाई है, छः कैटेगरी में से एक कैटेगरी स्ट्रॉन्ग कॉइन की जिसमें पचास हज़ार रुपये डाल दिए, ठीक है। वेब थ्री और डेक्स में मैंने कितने कितने डाले, पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये, मेटावर्स में और डेफी में डाले मैंने साढ़े सात साढ़े सात, और जो बाकी बचे मीम टोकन में डाल दिए पाँच हज़ार। और भैया मैं फिर वेट करूँगा ट्वेंटी एक्स, फिफ्टीन एक्स और टेन एक्स का होने का, हो जाएंगे तो भाई तेरह लाख के करीब बहुत प्यार से Crypto Market से आप बना सकते हो सिर्फ एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करके। वीडियो कैसी लगी भाई बता देना, बहुत मेहनत लगी है वीडियो में क्योंकि मैथ्स में मैं थोड़ा वीक हूँ, लेकिन फिर भी ये चीज़ मैंने आपके सामने रख दी है जस्ट because crypto family से अपने से बहुत प्यार है। Cryptocurrency जिंदाबाद, Crypto Market जिंदाबाद। प्लान बनाओ, ज़रूरी नहीं है कि आपको ये फॉलो करना है, अपने हिसाब से इनमें Altcoins भी निकाल सकते हो आप, अपने हिसाब से रख सकते हो, लेकिन इन्वेस्टमेंट प्लान आपका कुछ इस तरह से ही होना चाहिए फॉर द लॉन्ग टर्म, क्योंकि अच्छा मुनाफा आपको तभी मिलेगा जब आप प्लानिंग से कुछ भी काम करोगे। Thank you so much, bye, take and be safe. और भैया एक बार जूम इन करके मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, जूम इन कर रहा हूँ मैं, तो जूम इन करके ही क्या मैं आपको ऐसे ही दिखा देता हूँ, ठीक है, जाते जाते शायद आपको अच्छे से पता लग जाएगा, ठीक है।
तो देखो 1 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करें, 13 लाख बनाने हैं। कैटेगरी कौन सी कौन सी है हमारे पास? स्ट्रॉन्ग कॉइन की है, वेब थ्री की है, डेक्स की है, मेटावर्स की है, मीम टोकन की है और हमारी एक और डेफी है। स्ट्रॉन्ग कॉइन के अंदर पचास हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करेंगे मात्र, ठीक है। बिटकॉइन के अंदर बीस हज़ार रुपये, इथेरियम के अंदर बीस हज़ार रुपये, एडीए के अंदर पाँच, मैटिक के अंदर पाँच। पचास हज़ार रुपये के कितना इन्वेस्टमेंट आ जाएगा अगर टेन एक्स फिफ्टीन एक्स हो गई ऑल्ट कॉइन, इतना। उसके अंदर वेब थ्री के बाद वेब थ्री और डेक्स के अंदर हम डालेंगे पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये, तीस हज़ार रुपये डालेंगे इन दो कैटेगरी में, डॉट, लिंक, जी आर टी और ई एन एस। अगर एक ऑल्ट कॉइन के अंदर चार में अगर आपको पंद्रह हज़ार डालने हैं तो एक के अंदर कितने आएंगे, थ्री थाउजेंड सेवन फिफ्टी, ठीक है, three thousand seven, three thousand seven fifty, three thousand seven fifty, three thousand seven fifty. तो कितना कितना रिटर्न आ जाएगा, fifty six, fifty six, fifty six, fifty six. अगर ये फिफ्टीन एक्स हो गए टोटल कितना आएगा, इतना। सेम विद दिस, मेटावर्स में साढ़े सात हज़ार रुपये डालेंगे और डेफी में डालेंगे साढ़े सात हज़ार रुपये, है ना। तीन ऑल्ट कॉइन है, ढाई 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 ढाई, रिटर्न हमारा इतना आ जाएगा अगर ये फिफ्टीन एक्स हो गए तो। मीम टोकन में दो ऑल्ट कॉइन रखे हैं मैंने आपके लिए, थैंक यू सो मच, ठीक है। पाँच हज़ार रुपये, ढाई हज़ार रुपये, ढाई हज़ार रुपये, पचास पचास, एक लाख। अब इसको कन्वर्ट, आप इसको सबको ऐड कर लेना, आपके सामने पूरा रिटर्न आ जाएगा। थैंक यू सो मच. जाते जाते भी एक और बार मैं जूम इन करके आपको दिखा देता हूँ, ये आप देख लो, ठीक है। बाय टेक केयर, स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट ले लो आप, ठीक है। Bye, take care and be safe. जाते जाते क्रिप्टो जिंदाबाद जरूर लिख देना।